जी जी देखिए सबको राम राम, जय श्री कृष्णा। ये देखिए ये भट्टी का है, ये पाँच लीटर वाला गैस का सिलेंडर है, अभी बाकी है इसमें। ये देखिए ये बॉटम फायर, ये बॉटम फायर है, नीचे से ही आग आ रही है, नीचे से आग आ रही है। जी जी देखिए ये ये पाइप है, ये पाइप, ये पाइप से नीचे से होल से अंदर आ रही है और अंदर तीन पैर है, एक दो तीन पैर, वो मूस रखने के लिए, दिया रखने के लिए अंदर की साइड। ये ग्लास वूल है, पूरा ग्लास वूल से भरा हुआ है। और ये प्लास्टर ऑफ पेरिस ने ये लगाया था, लेकिन प्लास्टर ऑफ पेरिस नहीं लगाना कभी भी, रेत और प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनाया है। और ये ढक्कन है इनका, ये ढक्कन है, ढक्कन के अंदर भी ग्लास वूल भरना है, यहाँ खड्डा रख के ग्लास वूल भरना बाकी है। ये देख लीजिए, इसके अंदर है ना स्टील भी पिघल जाता है। ये पाइप है, ये पाइप का वाल है, ये गैस का है, गैस की लाइन जा रही है, ये ब्लोअर है, बरोबर। अब मैं नीचे की साइड दिखा देता हूँ। नीचे से ही है ना सिर्फ एक बेंड करके ही दिया हुआ है, देख लीजिए। ये जो था देख लीजिए, नीचे होल करके ये बैंड ही है ना डायरेक्ट दे दिया है। इसके अंदर लोहा भी पिघल जाता है, स्टील भी पिघल पिघल जाता है। मैं स्टील भी पिघलाता हूँ, स्टील भी पिघल जाता है भाई, डायरेक्ट आता है ना फ्लेम। तो ये ये है, ये भट्टी, भट्टी का जो बोला था ना कि किसी को भट्टी की कोई बनाना हो तो बना ले। अभी तो मैं है ना इसके ऊपर ऐसे ही ये होल वाला ग्लास वूल रख देता हूँ। देखिए ढक्कन के अंदर नहीं रखा है, मेरे पास ग्लास वूल कम था तो ऐसे ही रख देता हूँ और गला लेता हूँ। अभी ये ढक्कन के अंदर है ना करना बाकी है।
ढक्कन के अंदर देखिए, ढक्कन को ऐसे ही पैक करना है। इसमें जैसे होल है ना, ये ऐसे ही। ये साइड फायर वाली भट्टी है छोटी सी, ये साइड फायर वाली है, साइड से आता है। ये देखिए, ये साइड से आता है और उसमें तली में से जाता है, तली में से जाता है तो पूरा का पूरा चक्कर खाता है। ये साइड वाली है, देख लीजिए। इनके अंदर भी हीट होती है, लेकिन वो हीट है ना चक्कर खाती है, साइडों को गर्म करती है और वो डायरेक्ट तली को ही लगती है। तो तली से है ना मेटल उबाला लेती है ना, तली से हीट लगेगी तो। जी जी देख लीजिए भाई।